नमस्ते गाइस, MS word के एडवांस Tutorial वीडियोस में आप लोगों को फिर से स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो के जरिए से मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ कैसे आप आपका जो फॉर्मेटिंग है उस formatting को ब्लॉक कर सकते हो या password प्रोटेक्ट कर सकते हो। जानना है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले क्यों आपको ज़रूरत पड़ता है आपका formatting, टेक्स्ट की formatting को ब्लॉक करना या password प्रोटेक्ट करना, जानना है तो चलिए जानते हैं। तो देखिए, मान लीजिए आप एक ऑफिस एम्प्लॉयमेंट में काम करते हो या घर में या स्कूल में कोई प्रोजेक्ट आपको दिया गया है जिसके ऊपर आप काम कर रहे हो। हो सकता है आपने उसके ऊपर बहुत ही अच्छे तरीके से कलर कस्टमाइजेशन, टेक्स्ट इफेक्ट, जितने भी formatting होते हो आप अपने अपने सही तरीके से अप्लाई किए हो, वो भी टेक्स्ट बहुत ही बेहतरीन लग रहा है उस कस्टमाइजेशन के वजह से। लेकिन कोई भी आके अगर वो चेंज कर दे तो शायद आपको गुस्सा आ जाए और आपका वो formatting ख़राब हो जाए। तो आप चाहते हो कोई भी आकर उसको formatting को एडिट ना कर पाए, कोई भी इसको छेड़खानी ना कर पाए, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उस formatting को आपको रेस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा, password प्रोटेक्ट करना है। तो password प्रोटेक्ट कैसे किया जाता है जानना है तो ज़रूर वीडियो के एंड तक ज़रूर देखिए। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा, उसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो गाइज आप देख सकते हो MS word में मैंने एक पैराग्राफ तैयार करके रखा हूँ, एक डॉक्यूमेंट्स तैयार करके रखा हूँ। उस डॉक्यूमेंट्स के अंदर फोर पैराग्राफ्स है और फोर पैराग्राफ्स के ऊपर अलग-अलग कलर कम्युनिकेशन किया गया है, उसका टेक्स्ट स्टाइल को भी चेंज किया गया है। इसका मतलब इसका जो कलर कस्टमाइजेशन किया गया है और उसके साथ साथ का जितने भी formatting होता है उस formatting के ज़रिए से इस टेक्स्ट को अलग से एक बेहतरीन तरीके से सजाया गया है। तो अगर आप चाहते हो किसी भी टेक्स्ट के कलर को चेंज करना तो आप चेंज भी कर सकते हो। मान लीजिए यहाँ पर प्रोफेशनल के जो कलर है रेड कलर है, मैं इसके ऊपर डबल क्लिक करूँगा, होम टैब में जाऊँगा, यहाँ से मैं जो टेक्स्ट कलर को चेंज कर सकता हूँ। हो सकता है आपको जो भी कलर पसंद हो उस कलर को आप यूज़ कर सकते हो, आपके मन मुताबिक आप यूज़ कर ले सकते हो। तो चलिए जो भी आपका मन है आप उस तरह का कलर यूज़ कर पा रहे हो। आप चाहे तो किसी भी टेक्स्ट को डिलीट भी कर सकते हो। मैं आपको प्रोफेशनल जो टेक्स्ट है इसी को डिलीट करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए डिलीट कर रहा हूँ तो डिलीट भी हो रहा है। तो रिटर्न भी लाता हूँ कंट्रोल जेड प्रेस करके। तो इसी तरह से आप डिलीट भी कर सकते हो, इसका मतलब editing भी कर सकते हो डॉक्यूमेंट्स का, उसके साथ साथ formatting भी कर पा रहे हो विदाउट password. तो अभी आपको जो करना है, ये जो आप स्टाइल बना के रखे हो या जो भी आप formatting करके रखे हो, जो भी टेक्स्ट लिख के रखे हो, इसके ऊपर कोई भी हक ना जता पाए, कोई भी इसका छेड़खानी ना कर पाए, इसके लिए इसको कैसे रेस्ट्रिक्ट करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको जाना है रिव्यू टैब में। तो रिव्यू टैब में क्लिक कर लीजिए। करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा प्रोटेक्ट जो ऑप्शन है उसके अंदर Restrict Editing का एक ऑप्शन है। तो Restrict Editing के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको राइट साइड पर देख सकते हो पहले वाला आता है formatting रेस्ट्रिक्शन और दूसरे वाला आता है editing रेस्ट्रिक्शन, ठीक है। तो ये दो पार्ट आपके सामने आ जाता है। और तीसरी पार्ट जो है स्टार्ट एनफोर्समेंट, इसका मतलब आप ये दोनों स्टेप क्लियर कर पाओगे तभी आप इसको password प्रोटेक्ट कर सकते हो इस डॉक्यूमेंट को। तो सबसे पहला जो ऑप्शन है उसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहला वाला ऑप्शन है formatting restriction, limit formatting to a selection of style. इसका मतलब है इस formatting रिस्ट्रिक्शन के जरिए से आप यहाँ पर जितने भी टेक्स्ट है इस टेक्स्ट का कलर भी ब्लॉक कर सकते हो या लॉक कर सकते हो, ठीक है। तो आप चाहे ये वाला टिक करने से, आप password प्रोटेक्ट करने से आप इसका कलर नहीं चेंज कर सकते हो, ठीक है। आपका साइज भी इंक्रीज डिक्रीज नहीं कर सकते हो। तो चलिए देखेंगे बाद में। तो दूसरा पॉइंट है editing रिस्ट्रिक्शन। Editing रिस्ट्रिक्शन क्या है? अब मैंने आपको दिखाया था थोड़ी देर पहले, मैं किसी भी टेक्स्ट को चाहे तो अभी मैं सिलेक्ट करके डिलीट कर सकता हूँ और कंट्रोल जेड प्रेस के दोबारा रिटर्न भी ला सकता हूँ। लेकिन अगर मैं ये Restrict Editing को जो है editing रेस्ट्रिक्शन ये ऑन कर लूँ, अलाउ कर लूँ, तो ये जो मैं डिलीट कर रहा हूँ दोबारा रिटर्न ला रहा हूँ ये नहीं हो पाएगा। इसका मतलब आप एक डॉक्यूमेंट तैयार करके रखे हो आपके MS word में, तो उस डॉक्यूमेंट के ऊपर कोई भी किसी भी तरीके से छेड़खानी नहीं कर पाएगा। तो चलिए देखते हैं। तो तब सबसे पहला वाला रेस्ट्रिक्शन formatting रेस्ट्रिक्शन को आपको एक्टिव करना है। तो क्या क्या रेस्ट्रिक्शन में लाना है और क्या क्या आपको छोड़ना है वो भी आप सेटिंग्स के अंदर जाके आप ठीक कर दे सकते हो। तो सेटिंग्स में जाइए, तो यहाँ पर सभी के सभी अलाउ हुआ है। इसका मतलब जितने तरीके की formatting होते हैं सभी formatting को ब्लॉक कर पाएगा। अगर आप इसको नन कर देते हो तो ये चेक मार्क हट जाएगा और आप इसको एक्टिवेट करने से भी कोई फ़ायदा नहीं पड़ेगा, ये काम नहीं करेगा। तो ये ऑल ही रहने दीजिए। इसके बाद आपका दूसरा ऑप्शन editing रेस्ट्रिक्शन के ऊपर जाना है। तो यहाँ पर भी एक ऑप्शन दिख रहा है allow only this type of editing in the document. अब इस चेक बॉक्स को आपको टिक मार्क लगाना है। टिक मार्क लगाते ही ये वाला ऑप्शन एक्टिवेट हो जा रहा है। इस एक्टिवेटर यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। देखिए यहाँ पर कुछ ऑप्शंस आपको मिल रहा है। सबसे पहले ट्रैक चेंजेस, दूसरा है कमेंट्स और फिलिंग इन फॉर्म्स, और चौथा है नो चेंजेस रीड ओनली। तो मुझे चाहिए मेरा इस डॉक्यूमेंट्स को कोई भी चेंज ना कर पाए, सिर्फ और सिर्फ पढ़ पाए, ठीक है, editing ना कर पाए। तो इसलिए मैं चौथा नंबर का जो नो चेंजेस रीड ओनली का ऑप्शन है इसको मैं सिलेक्ट कर लूँगा।
इसके बाद एक्सेप्शनल है जो ऑप्शनल है, आप इसको यूज़ कर सकते हो, नहीं भी कर सकते हो। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा जब भी यहाँ पर आए आप इसको एवरी वन पर क्लिक करें। यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है एवरी वन, कोई भी कुछ नहीं करना है, आप एवरी वन को रीड टिक मार्क कर दीजिए। इसका मतलब कोई भी आकर इसके अंदर घुसे, इसका मतलब ये फाइल मैं बंद कर दूं, दोबारा यहाँ पर मैं, मैं खुद आऊँ तो भी ये काम नहीं करेगा password के बिना। तो इसलिए मैं एवरी वन के ऊपर सिलेक्ट कर दिया हूँ ग्रुप वाइज। नीचे देखिए यहाँ पर तीसरा ऑप्शन है स्टार्ट एनफोर्समेंट। ये स्टार्ट एनफोर्समेंट का मतलब यही है, आप रेडी हो इस जो सेटिंग आपने किए हो Restrict Editing की या formatting की, इसके बारे में आप ठीक से सेटिंग किए हो, अगर किए हो तो येस स्टार्ट एनफोर्सिंग प्रोटेक्शन के ऊपर क्लिक कीजिए। तो मैं मेरा तो सब कुछ पहले से किया धरा हुआ है, मैं आपको दिखा भी चुका हूँ। तो मैं येस इन्फोर्सिंग प्रोटेक्शन के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। जब भी मैं क्लिक कर रहा हूँ यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आपको, एक प्रोटेक्शन मेथड के अंदर है password और दूसरा है यूजर ऑथेंटिकेशन। यूजर ऑथेंटिकेशन क्या है, जब आपका कंप्यूटर ओपन होता है वहाँ पर जो यूजर ऑथेंटिकेशन आता है उस यूजर ऑथेंटिकेशन के बिना, उसका password के बिना ये ओपन नहीं होगा। लेकिन पहले वाला जो है आप खुद आपका फाइल के ऊपर आपका आ, मन मर्जी password लगा सकते हो। तो मैं पहले वाला ऑप्शन यूज़ करूँगा password, और यहाँ पर एंटर न्यू password डालूंगा। तो मैं फिलहाल इस password डाल रहा हूँ वन टू थ्री फोर डाल रहा हूँ, और री एंटर password कंफर्म कर रहा है तो यहाँ पर भी वन टू थ्री फोर ही डाल रहा हूँ और ओके कर दूंगा। तो देखिए password प्रोटेक्टेड हो चुका है। आप देख सकते हो यहाँ पर स्टॉप प्रोटेक्शन दिखा रहा है, इसका मतलब प्रोटेक्शन हो गया। मैं आपको कैसे दिखाऊं, अब मैं कोई भी टेक्स्ट आपको डिलीट करके दिखाता हूँ। चलिए मैं प्रोफेशनल को ही डिलीट करके दिखाता हूँ। चलिए देखिए डिलीट नहीं हो रहा है, मैं डिलीट करने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन डिलीट नहीं हो पा रहा है। आप चेक कर सकते हो, मैं कर्सर अभी पहले रख के जा रहा हूँ, इसको भी डिलीट कर रहा हूँ, कोई भी काम नहीं कर रहा। आप देख सकते हो मैं इसका कलर भी चेंज करने की कोशिश कर रहा हूँ, शायद इस पैराग्राफ को सिलेक्ट कर लेता हूँ, कलर चेंज करूँगा, होम टैब में जाता हूँ। देखिए यहाँ पर फॉन्ट, पैराग्राफ, स्टाइल, जितने भी formatting का ऑप्शन था सभी के सभी डिसेबल हो गए। इसका मतलब क्या, आप कुछ भी editing नहीं कर सकते हो जब तक उस password के जरिए से इस रेस्ट्रिक्ट को हटा नहीं देते हो। तो देख सकते हो किस तरह से ये काम हो चुका है और Restrict Editing विथ password का प्रोटेक्शन मैंने डाल दिया है, तो ये काम नहीं करेगा अभी। तो आपको इसका हटाना कैसे है, password को कैसे रिमूव करना है वो भी जान लेते हैं। तो इसके लिए आपको दोबारा जाना है रिव्यू टैब में, जाने के बाद आपको Restrict Editing के ऊपर क्लिक करना है। करने से यहाँ पर नीचे ऑप्शन आपको मिल जाएगा स्टॉप प्रोटेक्शन की। तो स्टॉप प्रोटेक्शन के ऊपर क्लिक करती है, जो password डाल के आपने प्रोटेक्ट किया था वही password आपको यहाँ पर डालना है। तो मैंने क्या password डाला था, वन टू थ्री फोर, तो मैं वन टू थ्री फोर डाल रहा हूँ, फिर मैं ओके लगा रहा हूँ।
ओके लगा दी, ये password प्रोटेक्ट था, अभी प्रोटेक्ट नहीं है। कैसे इसको समझा जाए, अभी एक टेक्स्ट को डिलीट करके देखते हैं। तो चलिए प्रोफेशनल को सिलेक्ट कर लेते हैं, डिलीट कर देते हैं। देखिए डिलीट हो चुका है, ठीक है। अभी आपको दोबारा रिटर्न ला रहा हूँ। आप चाहे तो कलर भी चेंज कर सकते हो। कलर कैसे चेंज करो, मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ इसी टेक्स्ट को और होम टैब में जा रहा हूँ। देखिए कलर चेंज करने की जितने भी सब ऑप्शन डिसेबल था सभी अब एनेबल हो चुका है। अब कोई भी कलर आप यहाँ से चूज कर सकते हो आसान तरीके से। देखिए हो गया। तो हुए ना बहुत ही काम की चीज़ है। तो चलिए
गाइज वीडियो अच्छा लगे तो लाइक तो ज़रूर बनता है। उसके साथ साथ अगर इस तरह का टेक्निक आपने पहले बार देख रहे हो यूट्यूब चैनल पर तो कमेंट सेक्शन में जाके मुझे ज़रूर बताइए। अगर आप पहले से इस ट्रिक्स के बारे में पता है तो भी आप जाके बता सकते हो, आपको पहले से पता है। और आप किसके ऊपर ये ट्रिक्स अप्लाई किए थे वो भी बता सकते हो कमेंट सेक्शन में जाके। और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, अगर उसको भी पता नहीं है तो ये ट्रिक्स उसको भी जानना की ज़रूरत है। और उसके साथ साथ और एक बात मैं आपको ज़रूर कहूँगा, आपका कुछ आता भी नहीं है कुछ जाता भी नहीं है, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। शायद आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स और कंप्यूटर रिलेटेड कुछ कोर्स के बारे में फ्री में यूट्यूब में सीखने को मिले इस चैनल के साथ। तो इस चैनल का नाम मत भूलिएगा, FRNDY TECH यूट्यूब चैनल। तो चलिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।